अपने शेहर की लेटिस्ट खमरों के लिए न्यूस को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं जब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी दिल्ली में हम जमीन अधिकरन बिल लाए थे उस बिल का लक्ष आप लोगों की जमीन का की रक्षा करने का था किसानों की जमीन आदिवासियों की जमीन गरीबों की जमीन और उस बिल में साफ लिखा था कि अगर किसी उद्योग पती को जमीन दी जाएगी तो पांच साल के अंदर उस उद्योग पती को उस जमीन पर उद्योग लगाना पड़ेगा और अगर वो उद्योग नहीं लगाएगा तो वो जमीन जिसकी थी चाहिए वो आधिवासी हो चाहिए वो किसान हो उसके हवाले वापिस कर दी जाएगी और 36 गड़ में बीजेपी के सरकार ने आधिवासियों से चीन चीन कर चीन चीन कर उद्योग पती मित्रों को जमीन दे रख दे ताटा हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कमपनी है मगर जब उन्होंने पांच साल के अंदर आधिवासियों की जमीन पर उद्योग नहीं लगाया तब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने आधिवासियों का आधर करके उनकी जमीन उनको वापिस लोटा दी आज आप 36 गड़ जाएं धान आपको दो हजार पांच सो रुपए क्वेंटल में मिलेगा सरकार धाई हजार पांच सो रुपए में क्विंटल खरती दान खरती है सरकार धाई हजार पांच सो रुपए में क्विंटल खरती दान खरती है शायद एक प्रदेश है जो यह काम करके दिखाता है पहले जब हमना चुनाओ था बीजेपी के लोगों ने कहा कि ऐसा किया ही नहीं जा सकता आपको यहां सही दाम नहीं मिलता जहां भी बीजेपी की सरकार है उद्योग पतियों को जमीन मिल जाती है आपका जल आपका जंगल आपकी जमीन उनके हवाले कर दी जाती है मगर आपको धान के लिए सही दाम नहीं मिलता है और हमने वहाँ वाइदा किया था हमने दो तीन चीज़े कही थी लंबे भाशन नहीं किये थे दो तीन चीज़े कही थी कहा था MSP 2500 रुपे प्रतिकलिंटन धान में आपको मिल जाएगी हमने कहा था कि किसानों का वहाँ पर कर्जा माफ करके हम दिखा देंगे साड़े पांच साल हो गए नरेंद्र मोदी जी की सरकार है यहाँ पर BJP की सरकार है अलग-अलग प्रदेशों में BJP की सरकार है कहीं भी इन्होंने किसान का कर्जा माफ नहीं किया और जहां भी कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आई, चाहे वो करनाटा, चाहे वो पंजाब, 36 गड़, मध्यप्रदेश, राजिस्तान, हमने वाइदा किया था, कि सही दाम मिलेगा, और किसान का कर्जा माव करके हम दिखा देंगे.